Hello dear students, my name is Archana Sharma and I am your English teacher. आज मैं आपको बताने वाली हूँ Simple Present Tense और Simple Past Tense के बीच में क्या similarity है, दोनों में क्या चीज़ कॉमन है और ये दोनों कैसे डिफरेंट हैं। क्योंकि ये दोनों ही अलग अलग tenses हैं। सिंपल प्रेजेंट है जो प्रेजेंट टेंस में यूज़ होता है और सिंपल पास्ट है जो वो पास्ट टेंस का ही एक पार्ट है। इसको हमें स्टडी करना, इसका कंपैरिजन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को ज़रूर आप एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आए then please subscribe to my channel. तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सिंपल प्रेजेंट और सिंपल पास्ट में क्या कॉमन है और क्या डिफरेंट है। तो Simple Present Tense में जैसे कि एक वीडियो में पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि कौन कौन सी हेल्पिंग वर्ब्स यूज़ होती हैं। इसमें do and does helping verbs use होती हैं और सिंपल पास्ट में हम यूज़ करते हैं did as a helping verb. और मेन वर्ब जो है वो कौन सी होती है Simple Present Tense में? इसमें होती है first form of the verb and sometimes we add S और E S plus S और ई एस। तो कहाँ कहाँ पर हम एस या ई एस ऐड करते हैं, वो सारी जगह जहाँ जहाँ पर हम सिंगुलर नाउन यूज़ करते हैं वहाँ पर हम एस या एस या ई एस ऐड करते हैं। और इसके अलावा हम जहाँ पर ही, she, it ये भी सिंगुलर ही होते हैं, यहाँ पर हम एस और ई एस ऐड करते हैं। बट यहाँ पे एक एक्सेप्शन होती है कि जहाँ पर आई, आई जो है वो चाहे सिंगुलर है और यू को भी अगर हम सिंगुलर सेंस में यूज़ करें तब भी हम यहाँ पर हम एस या ई एस ऐड नहीं करते। ये दोनों एक्सेप्शंस होते हैं। तो अब मैं आपको बताने वाली हूँ सिंपल पास्ट के बारे में। इसमें मेन वर्ब होती है second form of the verb. Second form जो है वो है सिंपल पास्ट में यूज होने वाली मेन वर्ब। अब मैं आपको बताऊंगी कि यूसेज कहाँ कहाँ पर है। यूसेज हम इसको कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं Simple Present Tense को। इसे हम मेनली यूज़ करते हैं यूनिवर्सल ट्रुथ। यूनिवर्सल ट्रुथ कौन से होते हैं? यूनिवर्सल ट्रुथ मीन्स जो कि चेंज नहीं होते। जैसे कि आप किसी भी नेचुरल फिनोमेना की बात करें, the sun rises in the east, the sun sets in the west, the earth revolves around the sun. तो यहाँ पर हमने कौन सा टेंस यूज़ किया है? Simple Present Tense, क्योंकि ये फैक्ट्स जो हैं वो कभी भी चेंज नहीं हो सकते, यूनिवर्सल ट्रुथ है। अब अगर हम बात करें एक और जो है जहाँ पर हम हैबिचुअल एक्शंस की बात करते हैं, जो हमारी एक्शन जो हमारी हैबिट का पार्ट है, हमारी डेली रूटीन में आते हैं। जैसे हम कहें कि I wake up early in the morning, तो ये एक हैबिट है जिसके लिए हम यहाँ पर हम कौन सा टेंस यूज़ कर रहे हैं? Simple Present Tense. अब यहाँ पर मैं सिंपल पास्ट के बारे में बात करूँगी। सिंपल पास्ट जो है वो हम जहाँ पर भी हम पास्ट एक्शंस की बात करते हैं, जो एक्शंस ओवर हो चुके हैं, I went to the school yesterday, I visited the hospital yesterday, I visited the bank yesterday. तो येस्टरडे मीन्स वो काम कल मैंने किया था, वो काम ख़त्म हो चुका है। तो जहाँ पर भी आप पुरानी बात कर रहे हो, जो काम कर चुके हो, जो काम आपने पास्ट में किया था, वहाँ पर आप simple past tense use करते हो। पास्ट एक्शंस के बारे में जो कि एक्शंस ओवर हो चुके हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया है कि दोनों में कुछ डिफरेंसेस होते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कुछ इसमें कॉमन भी है, क्या चीज़ है जो इसमें कॉमन है, या आप कह सकते हो ये किस तरह से सेम है tenses. इन दोनों tenses में ही एक बात जो है कॉमन है, वो ये है कि दोनों tenses में हेल्पिंग वर्ब्स जो हैं वो पॉजिटिव सेंटेंसेस में यूज़ नहीं होती। हेल्पिंग वर्ब्स हमेशा नेगेटिव या इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस में ही यूज़ होती है। इन दोनों में ये चीज़ कॉमन है। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताऊंगी। अगर आप ये सेंटेंस लें कि she wakes up early in the morning, तो ये एक पॉजिटिव है sentence. She wakes up early in the morning, ये एक पॉजिटिव सेंटेंस है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं करी है, ये मेन वर्ब है वेक्स अप। अगर आप इसे नेगेटिव में चेंज करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा she does not wake up. तो यहाँ पर आपने हेल्पिंग वर्ब यूज़ करी है। अगर आप इसी सेंटेंस को सिंपल पास्ट में चेंज करोगे, she woke up, she woke up early in the morning, और यहाँ पर आप इसको अगर नेगेटिव में चेंज करोगे तो ये हो जाएगा she did not wake up, she did not wake up. तो यहाँ आप देख सकते हो कि डिड यहाँ यूज़ हुआ है, सेम वे जैसे कि हमने simple present tense में किया था। तो I hope आपको आज का वीडियो समझ में आ गया है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है कि simple present tense और simple past tense किस तरह से सेम है, किस तरह से डिफरेंट हैं। तो ये जब भी आप कंपैरिजन करते हो आपको और ज़्यादा कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, then please subscribe to my channel if you haven't done it yet, and please give your comments आपको वीडियो कैसा लगा। इस तरह के वीडियो मैं बनाती रहती हूँ। See you in the next video. Till then, keep learning and take care. Thanks a lot.